Sabudana नाम लेते ही सफ़ेद मोती आंखों के आगे चमकने लगते हैं। Friends, sabudana contains calcium, iron, vitamins and potassium also. Sabudana से डाइजेशन बेटर होता है, स्पेशली उनके लिए जो लोग कॉन्स्टिपेशन से गुजर रहे हैं। Sabudana is very beneficial for them.
जय माता दी भक्तों। कम से कम सामान और 2 चम्मच तेल में बनने वाला काफी सारा नाश्ता जो होगा बहुत टेस्टी और बहुत ही क्रिस्पी। इसे बनाना तो बनता ही है फ्रेंड्स। आज तक आपने भीगे हुए साबूदाने का Appe खाए होंगे, पर आज मैं आपको कच्चे साबूदाने के Appe बनाना सिखा रही हूँ। तो आइए शुरू करते हैं Vrat wale Appe. Vrat wale Appe बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे एक कटोरी साबूदाना और एक पैन में उसे ड्राई रोस्ट करने के लिए डाल देंगे। इसे 2 से 3 मिनट करना है बस ड्राई रोस्ट, और ध्यान रहे इसका कलर चेंज नहीं होना चाहिए। इसे अच्छे से ड्राई रोस्ट कर लेंगे। फ्रेंड्स, अब 2 से 3 मिनट हो चुके हैं और हमारा साबूदाना भी गर्म हो चुका है। अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे और इसको ठंडा होने के बाद ब्लेंड कर लेंगे। अब हमारा साबूदाना ठंडा हो चुका है। अब हम इसे एक ब्लेंडर में निकाल लेते हैं और इसे पीस लेते हैं। फ्रेंड्स, ये देखिए मैंने साबूदाने को अच्छे से पीस लिया है और इसका एक अच्छा सा पाउडर बना लिया है। अब हम एक मिक्सिंग बाउल लेंगे और ये साबूदाने का जो पाउडर हमने बनाया है वो इसमें डाल देंगे और इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसे हमें ज़्यादा पतला नहीं करना है। फ्रेंड्स, ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी इस तरह की होनी चाहिए। अब इसमें हम आलू मिक्स करेंगे, इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अब इसमें हम डालेंगे नमक, लाल मिर्च पाउडर, काली मिर्च पाउडर, बारीक कटा हुआ हरा धनिया, अदरक, जीरा और बारीक कटी हुई हरी मिर्च, थोड़ा सा बेकिंग सोडा, चुटकी भर, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, मुझे ये मिक्सचर अभी भी थिक लग रहा है तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर रही हूँ। हमारा ये मिक्सचर ऐसा होना चाहिए। हमारा मिक्सचर तैयार है। मैंने यहाँ पर Appe मेकर लिया है। जैसे ही थोड़ा सा गर्म होता है मैं इस पर घी लगा लूँगी। हमारा ये गर्म हो चुका है। अब मैं इस पर इनके सारे ब्लॉक्स पर घी लगा लूँगी। अब ये जो मिक्सचर है मैं इसमें डाल दूंगी। अब इसे थोड़ा सा सेट कर देंगे और इसे ढक देंगे। फ्रेंड्स, अब 3 से 4 मिनट हो चुके हैं। एक बार मैं इसे चेक कर लेती हूँ। वाओ, ये देखिए, ये हमारे कॉर्नर से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। इसका मतलब हमारे एक साइड से ये तैयार हो गए। अब हम इसे पलट देते हैं। इसे बहुत आराम से पलटेंगे। फ्रेंड्स, मैंने इसे पलट कर दूसरी साइड से भी अच्छी तरह पका लिया है। अब हम देख लेते हैं हो गए हैं या नहीं। ये हमारे रेडी हो चुके हैं। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं।
ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे फूले फूले Appe बनकर एकदम रेडी है। हमने इसमें कोई भी चटनी यूज़ नहीं करी क्योंकि ये मैंने स्पेशल व्रत के लिए बनाए हैं, पर अगर आपका मन हो तो आप धनिया की चटनी यूज़ कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और कमेंट सेक्शन में जाके मुझे बताएं आपको मेरी आज की ये वीडियो कैसी लगी। भक्तों, जय माता दी।